एमएससी फाइनल के पेपर सिक्स में हम यूनिट फाइव कर रहे थे। और उसमें जो हमने देखा था कि ऐसी थ्री सिमेट्री के रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए एक मिनिमम फंडामेंटल ट्रिपलेट की ज़रूरत होती है, जो कि हम एक ट्रायंगल से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये जो तीन पार्टिकल्स हैं जो उन कॉर्नर्स पे रहते हैं, वो हैं यू डी और एस जो कि बेसिकली क्वार्क के फॉर्म्स हैं। अब आगे के जो पार्टिकल्स हैं, उनको बिल्डअप करने के लिए कैसे बनेंगे पार्टिकल्स बनते हैं प्रकृति द्वारा या आप कहें कि भाई गॉड द्वारा तो मल्टीप्लेट बिल्डिंग किस तरह होती है तो और पार्टिकल्स की और वो किस तरह से ग्रुप फॉर्म करते हैं, उसके लिए आज का जो हमारा लेक्चर है, ये इस पे रहेगा। तो बेसिक हमारा जो है थ्री जो है वो एक इन्वर्टेड या उल्टा ट्रायंगल है जिसका कि तीनों वर्टिसेस जो हैं वो हमने वाई और I three जो प्लॉट है उससे रिप्रेजेंट करते हैं, जो लेफ़्ट में फिगर है उससे देख सकते हैं। और इसके अंदर जो हॉरिजॉन्टल है वो हमारी I three या टी थ्री की वैल्यूज़ हैं आइसोस्पिन की, और जो वर्टिकल चल रहा है वो हाइपर चार्ज है। तो इसके अंदर तीनों जो यू डी और एस है बेसिक जो ट्रिपलेट फॉर्म करता है तो उसके लिए तीनों कॉर्नर्स पे हम एक एक पार्टिकल रखते हैं और इनको हम एक ट्रायंगल इन्वर्टेड ट्रायंगल बना देते हैं। ये हमारा थ्री जो ट्रिपलेट है उसको रिप्रेजेंट करता है। और यदि इसका मुझे थ्री स्टार या एंटी स्ट्रक्चर लेना है तो वो हमारे उसको करने के लिए हमें इस ट्रायंगल को उल्टा करना पड़ेगा। मीन्स वो सीधा ट्रायंगल हो जाएगा जिसके अंदर की जो लेफ़्ट में दिख रहे हैं, जो ऊपर के जो पॉइंट्स हैं वो नीचे वाले क्वाड्रेंट में चले जाएंगे थर्ड और फोर्थ में, और ये जो है वो वाई एक्सिस पे जो माइनस टू थ्री बाई वाला पार्ट है वो ऊपर जाएगा टू बाई थ्री पे। तो इस तरह से ये थ्री स्टार बनता है। लेकिन अभी हमें जो प्रोडक्ट कंसिडर करना है वो है थ्री not three. इसको हम क्रॉस से रिप्रेजेंट करते हैं विद एक सर्कल बना देते हैं उसके ऊपर। तो ये हमें करेगा कि किस तरह से तीन पार्टिकल्स और उनके साथ ये ग्रुप अगर फॉर्म करना है तो थ्री बाई थ्री का कैसे ग्रुप फॉर्म करेंगे। नॉर्मल जो मैथमेटिक्स है उसके अंदर थ्री क्रॉस थ्री is nine, और नाइन को हम कई तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, थ्री प्लस सिक्स से भी कर सकते हैं, हम उसको वन प्लस एट से भी कर सकते हैं। तो हमारे इसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो इसमें ऑक्टेट भी फॉर्म कर सकते हैं, सिंगलेट भी फॉर्म कर सकते हैं, और एक हेक्सागोनल बनाएंगे जिसके अंदर की कुछ इस तरह से पार्टिकल्स बैठे होंगे।
तो हमें कैसे करना है, इसको करने के लिए हम सब इसको बोलते हैं हम वेट डायग्राम्स, पिछली बार भी बताया था। तो इनको ड्रॉ करेंगे तो हमें क्या करना है कि जो बेसिक ट्रायंगल है पार्टिकल्स का, यू डी एस का, वो लेना है और उसमें कोई भी एक एक्स वर्टिस हमें चूज़ करनी है। अभी जैसे लेफ़्ट वाले फिगर में राइट वाला जो है फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो पार्टिकल है उसको चूज़ किया है, उसको सेंटर मानते हुए हम एक वैसा ही एक ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे और वो जो ट्रायंगल है वो हमें सुपरपोज करना है। जैसे अभी इसमें भी लिखा है कि we'll superimpose the weight diagrams with the origin of the second on the point of the first. तो इसका जो सेकंड ट्रायंगल जो ड्रॉ किया है ऊपर, उसका सेंटर इसके एक पार्टिकल पे होगा। इसी तरह जो लेफ्ट में सेकंड क्वाड्रेंट में जो पार्टिकल का है पॉइंट, उसको सेंटर मानते हुए एक इन्वर्टेड हमें और ड्रॉ करना है। और ये इस तरह से हम तीनों को हम ड्रॉ करेंगे। जब इसको ड्रॉ करेंगे तो हमारे को जो बीच में वाई एक्सिस पे है उसके अंदर एक बीच में ये देखें अगर राइट वाले फिगर में तो वाई एक्सिस पे दो दो पार्टिकल्स मिल रहे हैं और बाकी जो कॉर्नर्स हैं उन पे एक एक पार्टिकल मिल रहा है। और इस तरह से जो बीच में है इस ट्रायंगल के जो दोनों दो साइड्स हैं उनके अंदर भी दो दो पार्टिकल रिसाइड कर रहे हैं, क्योंकि वो वहाँ दो ट्रायंगल आके फॉर्म कर रहे हैं। तो और एक हमें नीचे मिल रहा है। तो ये जो प्रोसीजर है ये हमें थ्री बाई थ्री फॉर्म करेगा। तो इसके अंदर अगर आप पार्टिकल्स की काउंटिंग करें तो कितने बन गए, वन टू थ्री फोर, एक हॉरिजॉन्टल ऊपर वाली लाइन में और फिर बीच में चार पार्टिकल्स ये हो गए, चार और चार आठ हो गए और एक ये नौ हो गए। तो हमारे को एक प्लस आठ हमें इस तरह से पार्टिकल्स मिल गए। तो इसके अंदर जो मिड पॉइंट्स ऑफ साइड्स हैं वो लार्ज ट्रायंगल की, वो हमने देखी कि इनके अंदर डबल ऑक्यूपेंसी है, मीन दो दो पार्टिकल एक ही पोजीशन को कॉरस्पॉन्ड कर रहे हैं। और लेकिन जो वर्टिसेस हैं कोने, वो जो है वो सिंगल ऑक्यूपेंसी है, एक ही पार्टिकल। और इसके अंदर जो उनके क्वांटम नंबर्स रहेंगे वो सिंगल ये रहेंगे, लेकिन उसमें दो पार्टिकल्स की भी सेम क्वांटम नंबर्स आ रहे हैं। तो इसका मतलब सिंपल ये है कि कोई भी एक सिंगल मल्टीप्लेट इसको कॉरस्पॉन्ड नहीं कर सकता किसी भी सिस्टम को, और ये जो है वो एक सम हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर थ्री क्रॉस थ्री में जब हम करते हैं तो जैसे बताया उसमें थ्री प्लस सिक्स भी हो सकता है और सिक्स थ्री स्टार प्लस सिक्स ले लें या थ्री प्लस सिक्स स्टार ले लें, और एक ये भी हो सकता है कि जैसे नाइन आ जाए तो वन प्लस एट भी हो सकता है। तो इसको कैसे करें, तो इसको करने के लिए यहाँ पे एक सिक्स डायमेंशन का मल्टीप्लेट हम लेते हैं। तो कैसे फॉर्म होगा, तो इसके अंदर सिक्स कैसे आएगा, तो सिक्स के लिए आप पहले तो वर्टिसेस जो हैं उनके ऊपर एक एक पार्टिकल रख दें और फिर उनके सेंटर्स मिड पॉइंट्स पे जो साइड्स हैं उनके मिड पॉइंट्स पे एक एक पार्टिकल रख दें, तो ये सिक्स बन गया। और इस तरह से अगर थ्री स्टार लेते हैं तो हमारे को ये जो है थ्री स्टार प्लस सिक्स जो है हमें थ्री not three के बराबर हमें दे देगा। तो ये डायमेंशन के लिए भी होता है। और अब दूसरा एक एग्जांपल है जिसके अंदर की थ्री क्रॉस थ्री स्टार लेना है। Now three star का मीनिंग क्या है? थ्री का मतलब तो इन्वर्टेड ट्रायंगल है, जैसे कि इसके अंदर डॉट से दिखाया है। और जब हम थ्री स्टार लेंगे तो उसके अंदर हम ये जो बेसिक था ये इन्वर्टेड था, मीन्स उल्टा ट्रायंगल है। लेकिन अब जो थ्री स्टार में लेंगे इसको जैसे फर्स्ट क्वाड्रेंट में लें पार्टिकल को, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में इसको सेंटर मानते हुए हम एक सीधा ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे उसका। तो एक पॉइंट इधर आएगा और एक सेंटर में ओरिजिन पे एक क्रॉस आएगा और एक इधर क्रॉस आएगा राइट हैंड साइड में, फर्स्ट सबसे लेफ्ट वाले फिगर में आप देखें। और इधर देखें सेकंड क्वाड्रेंट में भी हमारे जो डॉट है उसके अंदर अगर सीधा ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे उसको सेंटर मानते हुए तो एक ऊपर क्रॉस आएगा और एक लेफ्ट में क्रॉस आएगा और एक फिर अगेन ओरिजिन जो है उसके ऊपर भी एक क्रॉस आएगा। और एक जब नीचे वाले में ड्रॉ करेंगे तो सेंटर में एक और क्रॉस आएगा, तो और नीचे भी दो क्रॉस आएंगे। तो ये हमारे पास अगर इनको जोड़ दें तो हमारे पास एक क्रॉस तो बीच में और बाकी सब जो हैं उनके पार्टिकल्स बन गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये बन गए। तो ये हमारे three cross three star one plus eight को कॉरस्पॉन्ड कर रहा है। तो एक सिंगलेट होगा और बाकी सब जितने भी पार्टिकल्स हैं वो ऑक्टेट बनेंगे। अब ऑक्टेट में भी अगर इस फिगर को देखें तो राइट हैंड वाले में जो प्लस करके बिल्कुल कॉर्नर में जो फिगर है उसके अंदर दो पार्टिकल्स बीचों बीच आ रहे हैं और बाकी जो पार्टिकल्स हैं ये हेक्सागोन का पार्ट बन रहा है जो सिक्स साइड्स का है, और ये जो पार्ट सिस्टम है इसके अंदर आठ पार्टिकल जो है उनके आइडेंटिटी। तो ये जो वेट डायग्राम है इसको हम टुकड़े में डिवाइड कर सकते हैं। और अगर अब हमें मान लीजिए थ्री इंटू सिक्स करना है जो कि मैथमेटिक्स के हिसाब से एटीन होता है, तो एटीन को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं एट प्लस टेन, तो एक ऑक्टेट और एक डेकपलेट। तो इसके जो डायग्राम बनेगा वो एक सिंगलेट का भी होगा, एक ऑक्टेट का होगा और एक हमारा जब हम ड्रॉ करेंगे तो हमारे पास एक जो है वो डेकुप्लेट बनेगा। तो हमारे पास जो सिस्टम होगा एक ऑक्टेट और एक डेक्यूप्लेट, ये जो इसको राइट से प्लस के साइन के साथ रिडक्शन किया है। इन जितने भी डायग्राम्स हैं उनके अंदर जो आइसोस्पिन है वो कंपोनेंट्स में आप एक, क्योंकि वो हमें मार्क करता है कि ये किस तरह के मल्टीप्लेट्स, मतलब तीन है पार्टिकल, सिंगल पार्टिकल है या आठ हैं या दस हैं, तो वो हमें सिंगलेट ऑक्टेट, और हम इसको रिप्रेजेंट भी ऐसे करेंगे। ये हमारा सिंगलेट, फिर ऑक्टेट। अब इसके अंदर ऑक्टेट में पूरा बनाना ज़रूरी नहीं है, बीच वाले फिगर को देखें तो ये एक सिमेट्री है, जो राइट में सिमेट्री है वैसी की वैसी सिमेट्री एक लेफ्ट में आती है। तो जैसे ये चार पार्टिकल्स हैं ऐसे ही चार पार्टिकल्स उधर इकट्ठे हो जाते हैं। और इसी तरह डेकुप्लेट में भी पांच अगर इधर हैं क्वाड्रेंट में तो पांच उधर जाएंगे। तो ये वो टी वी डायग्राम है जो कि सिंगलेट, ऑक्टेट और डेकुप्लेट के लिए होता है। अब हम नेक्स्ट में एट फोल्ड वे जिसे बोलते हैं हम, बुद्धिज़्म में भी होता है, महायान और हीनयान में अष्ट जो आठ पहिए होते हैं जीवन चक्र के, वो क्या इन पार्टिकल्स में ऑक्टेट में फॉर्म होते हैं, इसलिए उसको एट फोल्ड वे बोला गया है। तो ये हमारा नेक्स्ट लेक्चर का पार्ट है।